Mahindra XUV two double O ये गाड़ी इंडिया में काफ़ी लंबे समय से कमिंग सून में चल रही है, लेकिन mahindra की ओर से अभी तक कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ निकल कर नहीं आई है। लेकिन कई बार ऐसा हुआ है कि गाड़ी की जो टेस्टिंग की फ़ोटोज़ हैं, वीडियोस हैं, वो कुछ सामने आई है, लेकिन कंफर्म नहीं हो पाता कि कौन सा वेरिएंट है। लेकिन अब जो है कंफर्म हो चुका है कि XUV two double O Indian market में बहुत ही जल्द लॉन्च की जाएगी और इसका जो प्राइस होगा वो आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा। ये गाड़ी आपको मिल जाएगी काफ़ी सस्ते रेट में, जो कि भाई आगे हम प्राइस के बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले जो है बात करेंगे गाड़ी का इंजन। तो इसका जो इंजन है वो आपको वन लीटर के साथ देखने को मिल जाएगा, 1.2 नहीं मिलेगा क्योंकि कंपनी इस गाड़ी को सस्ते में लॉन्च करने वाली है। जो भाई इंजन 1.2 लीटर का है वो आपको ऑलरेडी थ्री डबल ओ में मिल जाता है और भाई सेम इंजन तो कोई मतलब नहीं रहेगा, वो भाई कॉपी पेस्ट ही कहलाएगा। तो जो इंजन है वो आपको मिल जाएगा वन लीटर का, जिसमें कि आपको लगभग मिल जाएगी 90 एचपी की पावर और गाड़ी का जो टॉर्क होगा वो आपको 140 एनएम के आसपास तक का मिलेगा। टॉर्क जो है भाई वो आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा भी मिल सकता है। और ये गाड़ी अवेलेबल रहेगी सिर्फ पेट्रोल के साथ, डीजल और सीएनजी कोई भी चांस है ही नहीं। और इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा थ्री सिलेंडर इंजन भाई, फोर सिलेंडर नहीं मिलेगा। माइलेज जो है ये आपको लगभग देगी 20 के आसपास का पेट्रोल पे। और इसकी जो स्पीड होगी वो आपको एक सौ पैंसठ, एक सौ साठ ऐसे कुछ आपको देखने को मिल जाएगी। अगर बात करें गाड़ी के लुक्स तो भाई वो आपको मौजूदा seven double O, three double O के जैसी आपको सिमिलर मिलेगी। जो प्लेटफॉर्म होगा वो सेम होगा, लुक्स जो है भाई वो रिजेंबल ही रहेंगे। गाड़ी की जो ओवरऑल लेंथ है ना भाई वो आपको मिल जाएगी लगभग तीन हज़ार नौ सौ पंचानवे एम एम तक की। और इसकी भाई जो होगी चौड़ाई वो आपको 1820 एम एम की देखने को मिल जाएगी। हाइट आपको लगभग 1625 एम एम के आसपास तक का मिल जाएगी। वज़न जो है गाड़ी का लगभग आपको 1200 केजी के आसपास तक का मिलेगा भाई, 50 किलो आगे पीछे मान के चल सकते हैं। बाकी जो है सीटिंग कैपेसिटी आपको 5 मिल जाएगी, डोर्स आपको 5 मिल जाएंगे। और इसका भाई जो होगा बूट स्पेस वो आपको लगभग मिलेगा 245 लीटर के आसपास तक का। फ्यूल टैंक आपको मिल जाएगा 40 लीटर तक का। बाकी जो है भाई फ्रंट में आपको मिल जाएगी डिस्क, रियर में ड्रम, ABS, EBD मिलने वाला है। और जो भाई गाड़ी में आपको मिल जाएगा सी बी सी भी मिल जाएगा। बाकी जो है टायर आपको मिलेगा दो सौ पंद्रह पचपन आर सत्रह का। ये थोड़े से पतले भी हो सकते हैं, लेकिन भाई आप इतना साइज और चौड़ाई मोटाई मान के चलो। बाकी जो स्पेयर व्हील है वो आपको डेफिनेटली पतला मिलेगा, जो कि स्टील व्हील के साथ लॉन्च किया जाएगा। अलॉय व्हील आपको मिल जाएगा डायमंड कट में, जो कि भाई सेकंड टॉप से स्टार्ट हो जाएगा एलॉय। बाकी जो है भाई बेस में तो आपको स्टील व्हील ही मिलेगा, जो कि हमेशा से होता आता है। गाड़ी में जो है आपको मिल जाएगा बोतल होल्डर, लगेज लैम्प, साथ ही गाड़ी में आपको मिल जाएगा पीछे भी एयर कंडीशनर का वेंट। बाकी जो है भाई वायरलेस चार्जर मिल जाएगा आपको आगे। और इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा हैंड रेस्ट, सनरूफ, नई ग्रिल मिल जाएगी जिसपे कि आपको नया mahindra का लोगो मिल जाएगा। नई भाई आपको एलईडी की हेडलाइट, एलईडी के डीआरएल मिल जाएंगे और जो टेल लाइट है वो भी आपको बिल्कुल ही न्यू मिलेगी। इसका भाई जो मीटर कंसोल है वो आपको न्यू मिलेगा बिल्कुल ही। भाई जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो भी आपको कंपनी बिल्कुल ही न्यू प्रोवाइड कराएगी भाई, जिसमें कि आपको मिल जाएगा एप्पल और एंड्रॉयड कार प्ले। और इसका भाई जो प्राइस होगा स्टार्टिंग वो आपको मिल जाएगा लगभग छः लाख रुपए के आसपास तक का एक्स शोरूम। और ये गाड़ी लॉन्च हो सकती है आने वाले दो से तीन महीने के बीच में। तो आप भाई चाहें तो इस गाड़ी का वेट कर सकते हैं, वरना भाई मार्केट में और भी कारें हैं जो अवेलेबल हैं। बाकी भाई चाहो तो वेट कर लेना। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। लाइक ज़रूर कर देना।